Hello students, welcome to behat Academy. Students, स्वागत है आपका behat Academy में। इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं Jawahar Navodaya Vidyalaya के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन सिर्फ एक वीडियो में। ये वीडियो आप कंप्लीट देखिएगा, आपको कुछ भी देखने की ज़रूरत नहीं है, आपको कंप्लीट इन्फॉर्मेशन इसी वीडियो में मिल जाएगी। ठीक है, अगर आपने सुना है कि Jawahar Navodaya Vidyalaya स्कूल्स होते हैं या आपको नहीं पता है तो इस वीडियो में आपको पता चलने वाला है, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो NAVODYA विद्यालय जो होते हैं वो आपकी गाँव में होते हैं, रूरल टैलेंट को ये प्रमोट करने के लिए काम आते हैं। ठीक है, अब कैसे, जैसे 1986 में अगर हम बात करें नेशनल पॉलिसी ऑन एजुकेशन आई, उसकी वजह से हमारे पास ये कुछ रेजिडेंशियल स्कूल्स आए जिनको हम Jawahar Navodaya Vidyalaya बोलते हैं। और उन्होंने जो है आपका जो रूरल टैलेंट है, जो गांव में टैलेंट होता है उन एरियाज़ में जहाँ पर अच्छे स्कूल्स नहीं होते, टैलेंट को ट्रांसफॉर्म करने के लिए, अपलिफ्ट करने के लिए एजुकेशन नहीं है, अच्छे टीचर्स नहीं है, अच्छा प्लेटफॉर्म नहीं होता है, इसीलिए Jawahar Navodaya Vidyalaya बनाए गए। ठीक है, और यही आप इसका मोटो है, आप देख सकते हैं इसमें जो बच्चे ऐसे थे जिनके पास जो पे जिनकी कैपेसिटी नहीं है अच्छी एजुकेशन के लिए, अर्बन में जाने के लिए, सिटीज़ में जाने के लिए, शिफ्ट होने के लिए, इसीलिए उनको पूरा जो रूरल एरियाज़ में ही इस ये पूरी जो है आपको क्वालिटी दी जा रही है टीचर्स के साथ, अच्छी इन्फॉर्म अच्छी इन्फॉर्मेशन के साथ। लेकिन ये उन्हीं बच्चों के लिए जो बच्चे अच्छे हैं पढ़ाई में, जो कुछ करना चाहते हैं। अब यहाँ पर ये जो NAVODYA विद्यालय सिस्टम है, एक यूनिक एक्सपेरिमेंट था, ठीक है, जो कि हमारा स्कूल एजुकेशन सिस्टम है उससे थोड़ा सा अलग। अगर हम बात करते हैं इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या होते हैं, आप देख सकते हैं इन्होंने अपनी साइट पर बताया हुआ है। मैं आपको सभी इन्फॉर्मेशन साइट से ली गई है और ये सभी आपको इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मिल जाएगी, सही तरीके से मैं इसको एक्सप्लेन कर दूंगा आपके पास। अब यहाँ पर अगर हम लैंग्वेज के बारे में बात करते हैं तो इसमें कुछ एक स्टेज तक आपकी जो है कॉमन मीडियम रहता है, हिंदी और इंग्लिश रहती है इसमें कॉमन मीडियम तक। और इसमें हमें जो है गुड क्वालिटी का मॉडर्न एजुकेशन एनवायरनमेंट आपको दिया जाता है, कहाँ पर, रूरल एरियाज़ में। ठीक है, अगर हम बात करें इसके लिए तो ये स्टूडेंट्स को जो है एक पार्ट ऑफ कंट्री से दूसरे पार्ट में मतलब मिलाता है, अलग अलग तरह के एनवायरनमेंट के बच्चे होते हैं, सब वहाँ पर मिलते हैं। ठीक है, अलग तरीके से आपको ये आ, अलग तरीके से ट्रांसफॉर्म करता है। इसमें आपकी एजुकेशन क्वालिटीज़ होती हैं, टीचर्स के साथ अपने वो एक्सपीरियंस फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाती हैं। इसमें हॉस्टल्स भी हैं आपके पास स्टूडेंट के रहने के लिए। इसमें आपके अंदर दूसरे स्टूडेंट्स के लिए जो आप प्रिपरेशन वगैरह करते हो एंट्रेंस के लिए, आगे फर्दर आप चढ़ना चाहते हो तो वो भी कराई जाती है NAVODYA विद्यालय में। मतलब अगर आपको अपनी आगे पर लाइफ में कुछ भी परस्यू करना है, अगर आप इस काबिल हो, इस लेवल हो, तो NAVODYA विद्यालय में आपको सिर्फ सिलेक्शन लाना है। आप सिलेक्शन कैसे लाना है, कैसे इसका तरीका हो है, कैसे इसमें एंट्रेंस होता है, क्या होता है, मार्क्स के बेसिस पर होता है, वो मैं आपको बताने वाला हूँ वीडियो में। लेकिन आपको करना क्या है, अगर आप वीडियो को अब तक लाइक नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, और ऐसे ही बहुत अलग अलग तरीके के एंट्रेंस, स्कूल लेवल के एंट्रेंस आपको सभी डिटेल्स इस वीडियो में मिल जाएगी, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी, तो आप उसको चेक कर सकते हैं। तो आपको कहीं पर भटकने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप स्कूल लेवल पर हैं और स्कूल लेवल पर आपको सभी एंट्रेंस जानने हैं कौन कौन से एंट्रेंस हम दे सकते हैं, क्या क्या उनके बारे में है, क्या अच्छाई है, क्या नेगेटिव बातें हैं, तो आप देख सकते हैं। ठीक है, तो ये आपके पास ये है। अब इसके NAVODYA विद्यालय से फीचर्स अगर हम देखते हैं कि एंट्रेंस जो होता है इसका, जो entrance on the basis of merit, ठीक है, NAVODYA विद्यालय जो स्टूडेंट्स लेता है, टैलेंटेड चिल्ड्रन लेता है उनके मेरिट टेस्ट पे, ठीक है, जिसको हम Jawahar Navodaya Vidyalaya सिलेक्शन टेस्ट बोलते हैं, JNVST के नाम से जाना जाता है। इनिशियली ये NCERT और अब CBSE के द्वारा जो है डिज़ाइन, डेवलप्ड और कंडक्ट किया जाता है। टेस्ट जो है एक साल में आपके बा एक बार होता है, ठीक है, और ये टेस्ट होता है ऑब्जेक्टिव, ठीक है, ताकि ये रूरल चिल्ड्रन जो रूरल चिल्ड्रन को कोई फ़ायदा नहीं हो, ये कोई नुकसान ना हो। अगर हम बात करें इसमें इस टेस्ट के बारे में, प्रिपरेशन कैसे करनी है, तो सभी वीडियो चैनल पर पड़ी हुई हैं आपके यहाँ पर सिलेबस के लिए। मैं आपको बताऊंगा आपको पैरेलली किस तरीके से सिक्स क्लास के लिए, नाइन्थ क्लास के लिए, इलेवंथ क्लास के लिए आप तीन इसको लेवल पर एंट्रेंस दे सकते हो, तीन लेवल पर सिलेक्शन ले सकते हो। सिक्स और नाइन्थ के लिए कैसे प्रिपरेशन करनी है, इलेवंथ के लिए क्या कैसे होता है सिलेक्शन, तो उसके लिए मैंने वीडियो बनाई है, आप वो वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक है वो चेक कर सकते हो। अब रिजर्वेशन ऑफ सीट्स के बारे में बात करें तो एडमिशन अगर आप बात करें Jawahar Navodaya Vidyalaya में, तो रूरल एरियाज़ के लिए 75% कम से कम एटलीस्ट लिखा हुआ है 75% जो सीट्स हैं वो रूरल चिल्ड्रन के लिए है। फिर मैं आपको बता रहा हूँ रूरल चिल्ड्रन के लिए जो बच्चे जो फीस नहीं पे कर सकते हैं सही तरीके से, और जो बच्चे ऐसे हैं जो कि सिटी में जिनको अच्छी क्वालिटी एजुकेशन नहीं मिल पा रही है, जो बच्चे नहीं मूव करना चाहते हैं सिटीज़ वगैरह में, ठीक है, उन सभी उन्हीं के लिए ये है, उन्हीं के लिए स्कूल्स बनाए गए हैं Jawahar Navodaya Vidyalaya. और सीट जो है रिजर्व है एसटी के लिए, एसटी के लिए, ओबीसी कम्युनिटी के लिए, उनकी पॉपुलेशन के प्रपोर्शन में जो कि उनके डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है, लेकिन वो जो नेशनल का एवरेज है उससे कम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। अगर उनकी population S T S T O B C की पॉपुलेशन उनसे कम है तो ये नहीं है। और वन थर्ड्स ऑफ सीट्स जो हैं वो गर्ल्स स्टूडेंट के लिए फीस फिल की जाती हैं, और तीन परसेंट जो है डिसेबल चिल्ड्रन के लिए फिल की जाती हैं। ये रिजर्वेशन ऑफ सीट्स है। NAVODYA विद्यालय जो है सीबीएसई से एफिलेटेड होते हैं और ये फ्री रेजिडेंशियल क्वालिटी देते हैं टैलेंटेड चिल्ड्रन को सिक्स से ट्वेल्थ तक। तो मैंने आपको बताया एंट्रीज में आप जो है सिक्स में ले सकते हो, लेटर एंट्रीज में नाइन्थ और इलेवंथ में होती है। और NAVODYA Vidyalaya co educational co educational residential institution है, मतलब ये गर्ल्स और बॉयज़ के लिए दोनों के लिए है, ठीक है। इसमें फ्री, इसमें आपको जो है free boarding, lodging, free school uniforms, text book, stationery सब कुछ फ्री होता है। लेकिन इसकी एक नॉमिनल फीस है जो स्टूडेंट्स से लिया जाता है, जो कि सिक्स हंड्रेड पर मंथ है, जो नाइन्थ क्लास से ट्वेल्थ तक लिया जाता है। अगर हम बात करें तो ये आपकी सिक्स से ट्वेल्थ तक गर्ल्स से स्टूडेंट ये जो एस सी कैटेगरी की हैं और ये आपके जो एस टी कैटेगरीज़ के हैं, इन सभी स्टूडेंट्स के लिए अगर हम बात करते हैं या जो बिलो लाइन फैमिलीज़ के हैं, इनको छोड़कर ये चार्ज किया जाता है सिक्स हंड्रेड रुपीज़। और जो बच्चे जो गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के बच्चे हैं उनसे रुपीज़ फिफ्टीन हंड्रेड लिया जाता है। ठीक है, ये आपके पास ये इन्फॉर्मेशन हो गई है। अब इनका थ्री लैंग्वेज फार्मूला है। थ्री लैंग्वेज फार्मूला क्या है? थ्री लैंग्वेज फार्मूला ये है कि जो तीसरी लैंग्वेज है, जैसे हिंदी स्पीकिंग डिस्ट्रिक्ट्स हैं, ठीक है, उसमें लैंग्वेज आपको दी जाती है, एक रीजनल लैंग्वेज आपको सिखाई जाती है, इंग्लिश आपको सिखाई जाती है, हिंदी आपको सिखाई जाती है। तो इसीलिए मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन जो होता है आपका सेवन्थ और एट्थ तक वही होता है जो मदर मदर टंग है, जो आपकी रीजनल लैंग्वेज है। उसके बाद आपका जो मीडियम हो जाता है वो कॉमन हो जाता है हिंदी या इंग्लिश, जैसा कि एनवायरनमेंट के बेस पर, स्टेट के बेस पर, बच्चों के बेस पर वो हिंदी और इंग्लिश हो जाता है। ठीक है, अब इसको नेशनल इंटीग्रेशन के लिए काम आता है ये। ठीक है, अगर हम बात करें ये माइग्रेशन स्कीम से, माइग्रेशन स्कीम क्या है कि आप जो है इंटरनल रीजनल एक्सचेंज होता है स्टूडेंट्स का, हिंदी और नॉन हिंदी स्पीकिंग डिस्ट्रिक्ट जो हैं, ज़िले जो होते हैं उनके बीच में ये माइग्रेशन होता है, बच्चे जो है मिक्सअप होते हैं, इस तरीके से इंटीग्रेशन का काम करता है नेशनल इंटीग्रेशन का। लोकेशन की बात करते हैं तो ये पूरे इंडिया में रूरल एरियाज़ में है, हर जगह पर आपके रूरल एरियाज़ में है। आप अपना कम, नाम कमेंट कीजिएगा, सिटी कमेंट कीजिएगा और मैं आपको बता दूंगा कि आपकी लोकेशन क्या है। ठीक है, आपसे भी कमेंट कीजिएगा कि आ, आ, जो भी आपको इन्फॉर्मेशन जानना है कि आपके सिटी में, आपके शहर में कहाँ पर है ये, तो मैं आपको उसमें बता दूंगा कमेंट करने के बाद। एस्टेब्लिशमेंट के बारे में बात करते हैं तो sixty two new J N Vs establish हुए हैं दो हज़ार सोलह सत्रह में अलग अलग ज़िलों में, और दस हुए हैं S C S T population के लिए, तीन जे एन वी, तीस जे एन वीज़ जो है सैंक्शन हुए हैं तीन डिस्ट्रिक्ट में, सेनापति मणिपुर में, उखरुल और रातला मध्य प्रदेश में। ठीक है, इस तरीके से ये इनकी एस्टेब्लिश हुई गई है। और जो नया NAVODYA विद्यालय है वो स्टेट गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है तीस एकड़ सूटेबल लैंड। ठीक है, तीस एकड़ की लैंड होती है, इसमें आपका टेम्प्रेरी एकोमोडेशन वगैरह भी होता है, सब चीज़ इसमें होती है। अब इसकी एनरोलमेंट पॉलिसी क्या है मैंने आपको बताया है। इसमें आपको Jawahar Navodaya Vidyalaya टेस्ट देना है, J N V S T selection test देना है। उसके बाद जो टैलेंटेड बच्चे होते हैं आ, उनको वो कम्पीट कर पाते हैं बिना कोई डिसएडवांटेज के। ठीक है, अब स्पेशल केयर रखी जाती है बच्चों को ताकि जो है बच्चे जो है फ्री ऑफ कॉस्ट रहते हैं। ठीक है, कि बिना किसी डिफ़िकल्टी के, क्योंकि अब सबसे पहले जो बच्चे होते हैं पुअर बैकग्राउंड से, जिनके पास इस लेवल के नहीं है जो फीस अफोर्ड कर सकते हैं, तो उनको यही चिंता रहती है कि अच्छे स्कूल्स में एडमिशन लेना है तो हमें काफ़ी फ़ीस चाहिए, काफ़ी पैसे चाहिए सभी फैसिलिटीज़ के, लेकिन ऐसा नहीं है जे एन वी में। आपको सिर्फ टैलेंट होना है, मेहनत करनी है, मेहनत करने के बाद आपको चिंता नहीं करनी है, आपको सभी एंट्रेंस की तैयारी इसी चैनल पर मिलेगी, सभी प्रिपरेशन वीडियोज़ आपको मिल जाएंगी। अब अगर हम सभी कैंडिडेट्स के लिए बात करें तो ये कुछ एलिजिबिलिटीज़ हैं। जो कैंडिडेट्स कैंडिडेट्स हैं जहाँ पर जिस ज़िले से बिलोंग करते हैं वो उसी के लिए एलिजिबल हैं, लेकिन जहाँ पर JNV open है, ठीक है। अभी अगर हम बात करें इसमें एलिजिबिलिटी के बारे में, जो कैंडिडेट्स जो हैं पढ़ रहे हैं सिलेक्शन टेस्ट के लिए, वो पूरे जो है पूरा इंटायर सेशन पढ़ते हैं, ठीक है। और उनकी जो अदर रिकॉग्नाइज स्कूल्स है, जैसे बी सर्टिफिकेट कॉम्पेंटी कॉम्पिटेंसी कोर्स है एन आई ओ एस से, ये सभी जो है एलिजिबल होते हैं इसके लिए, वो एडमिशन ले सकते हैं उसमें। तो कैंडिडेट जो ज़िले से, मान लीजिए किसी भी आप ज़िले से करते हैं, वो एलिजिबल होते हैं एडमिशन के लिए, जिस ज़िले में आप रह रहे हैं तो वो एलिजिबल हैं जे एन वी में, अपने ज़िले में आप ले सकते हैं। क्योंकि मेन इसका मोटो क्या है, इसका मोटा मोटो यही है, फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ कि रूरल एरियाज़ में एजुकेशन को प्रमोट करना। अब जो कैंडिडेट्स जो एडमिशन ले रहे हैं उनकी उम्र नौ से लेकर तेरह साल होनी चाहिए। अब इंक्लूडिंग those जो कि एस सी और एस एस टी में बिलोंग करते हैं। अब जो कैंडिडेट जो है रूरल कोटा से आ रहा है, उसने आ, पास कर थर्ड फोर्थ फिफ्थ पास जो कर रखी हो गवर्नमेंट या गवर्नमेंट एडेड रिकॉग्नाइज स्कूल से कर रखी हो, ठीक है। मतलब जो आपका स्कूल होना चाहिए वो रिकॉग्नाइज होना चाहिए, ऐसा नहीं है कि आप किसी ऐसे स्कूल से आप जो है इसमें एडमिशन ले सकते हैं, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि आपके इसमें डिटेल सभी चेक की जाती है। कैंडिडेट जो एक दिन के लिए भी अगर अर्बन एरिया में पढ़ा है तो कि तो उसको रूरल एरिया से नहीं, उसको सभी रूरल एरियाज में कंसिडर नहीं किया जाएगा, ठीक है। अगर आपने जो है एक सिंगल डे भी पढ़ा है किसी थर्ड फोर्थ फिफ्थ क्लास, तो उसको अर्बन एरिया कैंडिडेट ही बोला जाएगा, ठीक है। अगर आपने थर्ड फोर्थ फिफ्थ क्लास में से किसी कोई एक भी दिन अगर आप किसी स्कूल में ऐसे पढ़ते हो जो कि अर्बन लोकेशन में है, तो आपको रूरल एरिया वाला जो आ, आपको रिजर्वेशन था वो नहीं मिलता है, आपको जो सेवेंटी फाइव परसेंट रिजर्वेशन होता है। अब कैंडिडेट जो है प्रमोट नहीं किया जाएगा या एडमिट के नहीं किया जाएगा थर्टी सितंबर से पहले, जो नहीं है तो एलिजिबल नहीं होता है। अब यहाँ पर एक इम्पोर्टेंट जो बात है, कोई भी कैंडिडेट एलिजिबल नहीं होता है जे एन वी एस टी के लिए सेकंड टाइम, दूसरी बार आप कंडीशन दूसरी बार आप नहीं दे सकते उसको, आप एक ही बार दे सकते हो जे एन वी एस टी को। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है क्योंकि इसमें टैलेंट देख रहे हैं वो और उनको फैसिलिटीज़ भी प्रोवाइड करानी है। रिजर्वेशन क्या है, सबसे मैंने आपको बता दी सेवेंटी फाइव परसेंट सीट्स जो हैं डिस्ट्रिक्ट के लिए रिजर्व होती हैं रूरल सीट्स के लिए, और जो बची हुई सीट्स हैं वो फील्ड होती हैं अर्बन एरियाज़ के, ठीक है। यहाँ पर आप डिटेल में देख सकते हो fifteen percent S C, seventy seven point five percent S T, और यहाँ पर मैक्सिमम जो है फिफ्टी परसेंट हो सकती हैं सीट्स के लिए। ट्वेंटी फाइव परसेंट ओ बी सी के लिए होता है और मिनिमम वन थर्ड जो टोटल सीट्स होती है फील्ड बाय गर्ल्स के लिए होती है। अब यहाँ पर क्लास सिक्स के लिए एलिजिबिलिटी क्या है, कैसे आप प्रिपरेशन करें, सिलेबस क्या है, कैसे प्रिपरेशन करनी है, क्लास नाइन्थ के लिए, क्लास इलेवंथ के लिए, जिस भी आप क्लास के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी कि आपको प्रिपरेशन कैसे करनी है सभी वीडियोस के लिए। तो ये रिजर्वेशन है, आप इसको चेक कर लीजिए। फैसिलिटीज़ वगैरह क्या है मैंने आपको बता दी थी, एक बार ये और आप देख लीजिए इन यहाँ पर, ठीक है। तो इस तरीके से वीडियो हो जाती है कंप्लीट। वीडियो अगर पसंद आई है तो लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you.